Welcome back students, हम बात कर रहे थे integration by substitution के ऊपर। अब हम बात करेंगे definite integral by substitution method के ऊपर, ठीक है ना। यानी हम देखेंगे कि हमारे पास जो Definite Integral होते हैं वो हमारे पास Substitution मेथड से किस तरह से सॉल्व होंगे, ठीक है। देखिए बिल्कुल सिंपल जैसे हमने पढ़ा है Definite Integral क्या होता है कि हमारे पास सिंपल सी कांस्टेंट नहीं लगता, सही है ना। इसके ऊपर लेक्चर मौजूद है, सही है ना, ये मैं बता चुका हूँ Definite Integral क्या होता है और इसका कॉन्सेप्ट भी मैंने समझाने की कोशिश करी है। और बाकी जो डिटेल है इसकी मजीद वो हम जब area under the curve find out करेंगे और जब पढ़ेंगे, ठीक है ना। एक ओवरव्यू मैंने दे दिया था, ठीक है, प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर, ठीक है। तो हमारे पास Definite Integral क्या होता है कि अगर हमारे पास कॉज, कॉज अगर एक्स है, अगर इसको इंटीग्रेट करना है तो ये हमारे पास आता है कॉज, बल्कि इसको मैं ठीक से लिख लेता हूँ। तो ये हमारे पास जब Integration जो आती है वो हमारे पास किसके बराबर आती है, साइन के, सही है, साइन एक्स के, और सम कांस्टेंट सी नहीं लगता, ठीक है ना। वो क्यों नहीं लगता इसके मैं वजह बता चुका हूँ, क्योंकि हमारे पास Definite Integral है, सही है ना। और Definite Integral जब होता है तो वो हमें लिमिट बताता है कि मिसाल के तौर पे जीरो से जीरो से लेके पाई तक, ठीक है ना। अब एंगल इज अ हमारे पास जो इसकी जो डोमेन है वो एंगल के तौर पे इनपुट की जाएगी, सही है ना, यानी सब्स्टिट्यूट की जाएगी, ठीक है। अब बिल्कुल इसी तरह से, ठीक है, अब हम इसको ज़रा देखते हैं, ठीक है। तो अब मिसाल के तौर पे हमारे पास कोई क्वेश्चन हो इस तरह का, सही है ना, और वो हमें लिमिट बताया कि मिसाल के तौर पे वो कहे कि भाई एक से लेके तीन तक इसका एरिया निकालना, सही है। देखिए लिमिट का मतलब ही यही है, ये ये एक्स एक्सिस की लिमिट बताता है। अगर आप Definite Integral वाला लेक्चर देखें तो उसके अंदर मैंने बताया कि ये हमें बेसिकली बता रहा होता है कि भाई यहाँ से लेकर एक से लेकर तीन तक का एरिया निकालना है। अब ये कर्व बनना है एक्स एक्सिस के ऊपर, ये हमारे पास एक दो और ये तीन है, ठीक है। अब ये कर्व कैसा जा रहा है, इस तरह जा रहा है, कैसा जा रहा है मुझे नहीं पता, सही है ना, मगर हमें इतना पता है कि इसने ये एरिया बताया है, जो ये एरिया जो बोल रहा है ना जिसकी बेस होगी वो यहाँ से लेके यहाँ तक निकालना है, ठीक है ना। अब ऊपर जो कर्व है वो किस तरह जा रहा है, मिसाल के तौर पे अगर ऐसा होगा तो ये एरिया निकालना है, सही है, तो ये वाला एरिया निकालना है। मिसाल के तौर पे अगर ये कर्व ऐसा होगा तो अपन को ये वाला एरिया निकालना है, सही है ना, लिमिट यही रहेगी, सही है ना, यानी एक से लेके तीन तक। और इसमें होता ही है कि हम क्या करते हैं कि पूरा पहले पूरा एरिया निकाल लेते हैं यहाँ तक का ये वाला, ठीक है, उसके बाद ये फिर छोटा एरिया माइनस करवा लेते हैं इस पूरे एरिया में, सही है। तो हमारे पास ये वन से लेके तीन तक का एरिया आ जाता है और ये काफी डिटेल से मैं बता चुका हूँ, अगर आपने वो नहीं देखा तो मैं कहूँगा कि आप वो देखिए, ठीक है। और अगर आप देखिए सीरीज वाइज देख रहे होते हैं ना लेक्चर, जब भी आपको बात समझ में आती है, अगर आप बीच में से ही खोल के बैठ गए ये वाला लेक्चर तो ऐसे कहाँ समझ में आएगा, ठीक है। तो अब मिसाल के तौर पे मेरे पास ये क्वेश्चन है और कह रहा है कि हमारे पास है x x square sorry x x plus one, ठीक है। और मेरे पास इधर एक और है, इधर लिखा हुआ है मिसाल के तौर पे एक्स स्क्वायर, सही है, x square plus two x कह लूँ, सही है ना, और प्लस टू, सही है। और अब इसको क्या करना है, बल्कि इसको ऐसे में लिखे रहने देता हूँ, और ये इसकी ये क्या है, ये हमारे पास वन बाई थ्री यानी रूट, ये क्यूब रूट है, सही है। और ये क्या आ गया हमारे पास डी एक्स आ गया, इसको इंटीग्रेट करना है विद रिस्पेक्ट टू एक्स, सही है। तो अब देखिए हमारे पास जो है ये इस तरह की सिचुएशन बनी हुई है कि मैंने क्या कहा था कि अगर हमारे पास कुछ इस तरह के हमारे पास हो इंटीग्रल साइन और इधर इधर हमारे पास कोई एफ ऑफ एक्स फंक्शन हो, ठीक है, इनसाइड द पावर, याद रहे पावर के अंदर कोई हमारे पास फंक्शन है, ऐसे मिसाल के तौर पे एन पावर है, कुछ भी हो सकती है, सही है, माइनस वन के अलावा, ठीक है। और साथ में उसका डेरिवेटिव है, यानी इनसाइड ये जो पावर के अंदर एफ ऑफ एक्स लिखा हुआ है ये मौजूद है in the form of derivative, यानी इसका डेरिवेटिव मौजूद है, सही है। यानी देखिए प्राइम लगा दिया तो अब क्या है, इसका डेरिवेटिव भी मौजूद है। तो इस तरह के जब क्वेश्चन होंगे इसके ऊपर ये वाला रूल लगता है, ये आपको पता है ये हमारे पास क्या हो जाता है, ये पूरा जो फंक्शन होता है एफ ऑफ एक्स उसकी एन प्लस वन पावर हो जाती है और उसी पावर से ये डिवाइड हो जाता है ना, और सम कॉन्स्टेंट सी आपको पता लगा देते हैं, सही है। अब इधर भी अगर हम देखें तो कुछ इस तरह की बात बनी, ठीक है ना। फिर अगर हमारे पास क्या होता था कि अगर वो इस तरह की शेप जो है वो नहीं होता था, साथ में डेरिवेटिव हम बनाते थे, ठीक है ना। बाज़ औक़ात हमारे पास क्वेश्चन इस तरह के मुश्किल आ जाते हैं कि हम उसको आ, उसका जो गिवन साथ में डेरिवेटिव तो ऐसा लगता है कि वो है, मगर वो पूरी तरह से नहीं होता और उसको हम बना भी नहीं पाते, ठीक है। अगर बनाएंगे तो बड़ा मुश्किल हो जाता है, फिर इसी वजह से हम सब्स्टिट्यूशन मेथड लेकर आते हैं, ठीक है ना। अगर इधर मैं देखूं तो ये हमारे पास क्या लिखा हुआ है, ये हमारे पास लिखा हुआ वन बाई थ्री पावर लिखी हुई, ठीक है ना। अगर मैं आपको इधर दिखाऊं, ये एक्चुअली एक्सपोनेंशियल फॉर्म में अगर इसको मैं कन्वर्ट करता हूं तो ये चीज मेरे पास लिखी हुई है वन बाई थ्री पावर। अगर पावर के मैं अंदर वाले ये जो फंक्शन लिखा हुआ है इसका डेरिवेटिव लूंगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा, आपको पता है इसका इसका जब डेरिवेटिव आएगा तो ये हमारे पास थ्री इधर आ जाएगा, ठीक है ना, थ्री और एक्स पावर टू, सही है, और इधर हमारे पास क्या आ जाएगा प्लस टू, है ना, ऐसा ही आ जाएगा, और इसका डेरिवेटिव क्या आएगा जीरो। तो अब हमारे पास ये क्या है, डी बाई ये आया, सही है ना। अब देखो ये जो है साथ में एक्स प्लस वन लिखा हुआ है और ये कुछ और लिखा हुआ है, तो ऐसा लग तो रहा है इसका डेरिवेटिव मगर पूरी तरह से नहीं है। तो अब सब्स्टिट्यूशन मेथड काम आती है इसके लिए। तो अब मैं क्या करूंगा, ये तो मैंने देख लिया है कि ये वाला जो क्वेश्चन है वो इस फॉर्म में लिखा हुआ है, ठीक है ना। ये मैंने प्रीवियस लेक्चर के अंदर बताया सब्स्टिट्यूशन के अंदर मेथड के अंदर कि जरूरी नहीं है कि हर बार ही उसके साथ में जो मल्टीप्लाई हो रहा होगा उसका वो डेरिवेटिव ही होगा, हो सकता है वो सिर्फ अकेला एक फंक्शन लिखा हुआ, ठीक है, इस तरह भी हो सकता है, तो ज़रूरी नहीं है। इसके दो स्टेप होते हैं, मैंने बताया कि एक एक में हम देख एक में हमें ऐसा लगता है कि हाँ भाई उसका डेरिवेटिव मौजूद है और एक में नहीं होता, ठीक है ना।
अब इसको मैं क्या करूंगा, u बनाऊंगा। मैं क्या करूंगा कि मेरे पास जो है u is equal to x three plus two x, ठीक है, और प्लस टू, सही है, ये हमारे पास आ गया। और अब मैं इधर क्या लिख सकता हूँ, इधर लिख सकता हूँ थ्री वन, ठीक है, और इधर इधर क्या लिख लूंगा मैं, इधर मैं लिख लूंगा u, सही है, और u की पावर वन बाय थ्री, सही है, और साथ में क्या लिखा हुआ x plus x plus one, सही है, और इधर क्या लिखा हुआ है डी एक्स, सही है। अब देखिए अगर इधर मैं पावर फार्मूला लगाता हूँ, इंटीग्रेशन का जो पावर फार्मूला होता है, तो वो उसी के रिस्पेक्ट में क्या होगी, इंटीग्रेट होगी, यानी इधर भी u होना चाहिए था, सही है। अब इधर दो डोमेन डोमेन आ रही है, x भी आ रही है और u भी आ रही है। अब u को तो खत्म नहीं करूंगा क्योंकि मैं u लेकर आया हूँ, इसको किसी तरह से खत्म करूंगा, ठीक है। वो किस तरह से खत्म होगा, तो जाहिर सी बात है इधर सबसे पहले मैं du लेके आऊंगा, dx को रिप्लेस करके। अब dx किस तरह से रिप्लेस होगा, तो आपको पता है कि u किसके पास जा रहा है, इसकी डोमेन देखो तो इंडिपेंडेंट वेरिएबल जो है वो x है, तो हमारे पास ये जो इंटीग्रेशन हो रही है वो क्या हो रही है, du by D x हो रही है, सही है। तो हमारे पास du किसके बराबर है, हमारे पास है x power three plus two x और प्लस टू के, है ना। और और अच्छा एक और चीज, एक और चीज ये जो है ना हमारे पास ये स्क्वायर है, सही है ना, ये स्क्वायर है भाई, सही है, ये हमारे पास स्क्वायर लिखा हुआ था, सही है, ये टू पावर थी और ये भी टू पावर है, सही है, और ये भी टू पावर है, सही है। अब जब इसको हम डिफरेंशिएट करेंगे, मैं डायरेक्टली इसको डिफरेंशिएट कर रहा हूँ with respect to d x, सही है, तो ये हमारे पास आ जाएगा टू एक्स पावर वन, ठीक है, और प्लस टू आ जाएगा, सही है, टू आ जाएगा, सही है। और अब मेरे को क्या करना है, डी एक्स को रिप्लेस करना है, तो हमारे पास डी यू, सही है, और टू एक्स प्लस टू, सही है, और इज इक्वल टू ये हमारे पास क्या आ जाएगा डी एक्स, सही है। अब इसको मैं डी एक्स को सब्सिट्यूट कर लूंगा इस वैल्यूज के अंदर, तो ये वैल्यूज मेरे पास क्या आ जाएगी, मेरे पास आ जाएगी डी यू, डी यू, सही है, और d u divided by d u divided by two x, two x common ले लूंगा तो एक्स प्लस वन, सही है ना। देखो इसके अंदर से ये भी टू है, ये भी टू है, तो टू कॉमन लूंगा तो ये इससे कैंसिल, तो सिंपल हमारे पास क्या आ जाएगा, हमारे पास वन और ये थ्री और वन बाई टू बाहर, सही है, क्योंकि कांस्टेंट है, और सिंपल हमारे पास क्या रह जाएगा यू पावर डी यू और वन बाई थ्री, सही है, और इज इक्वल टू ये आ जाएगा one by three, one by three, और ये चीज़ हमारे पास आ जाएगी किसके बराबर आ जाएगी हमारे पास, देखिए वन बाई थ्री के अंदर एक पावर ऐड होगी और उसी पावर से डिवाइड कर देंगे तो थ्री इधर भी आएगा थ्री ऊपर भी, तो हमारे पास फोर बाई थ्री आ जाएगी। तो हमारे पास क्या आ जाएगी यू पावर, और यू किसके बराबर है, अब मैं डायरेक्टली लिख लेता हूँ, यू हमारे पास बराबर है x square plus two x plus two, ठीक है, और इसको मैं ऐसे ब्रैकेट में लिख लेता हूँ, और इसकी होल पावर क्या आ गई हमारे पास, होल पावर आ गई हमारे पास फोर बाई थ्री, और डिवाइडेड बाय, और ये टू है भाई, सही है ना, ये टू, और इसी पावर से हम क्या कर देंगे, इसको डिवाइड कर देंगे, यानी फोर बाय थ्री, ठीक है। और ये इससे कैंसिल आउट नहीं होगा क्योंकि ये हमारे पास टू था ना, ये एक्चुअली इस तरह से लिखा हुआ है, ये हमारे पास जो होता ना, ये हमारे पास है वन बाई टू ऐसे लिखा हुआ है यहाँ पर, सही है ना, कहीं आप उसको कैंसिल आउट करवा दें तो ये हमारे पास थ्री तो उठ के यहाँ चले जाएगा और ये आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगी ये वैल्यूज। तो हमारे पास ये एक्चुअली वैल्यूज आएंगी हमारे पास x square plus two x plus two और होल पावर हमारे पास क्या आ जाएगी फोर बाय थ्री और थ्री इधर आ जाएगा, ठीक है, और डिवाइडेड बाय ये हमारे पास वैल्यू क्या आ जाएगी एट हो जाएगी, ठीक है। और लिमिट इसने हमें बता दी है, और बल्कि मैं क्या कर लेता हूँ थ्री बाय थ्री बाय जो एट है ना इसको बाहर निकाल के लिख लेता हूँ, सही है ना, यानी मेरे पास ये एक इधर आ गया और ये लिमिट मेरे पास जो उसने बताई है, अच्छा इससे फर्क नहीं पड़ता, आपने इसको पहले निकाल लिया, सही है ना, तो इससे मसला नहीं क्योंकि इंटीग्रल से पहले ही बाहर आ चुका था। तो वन से लेके क्या निकाला तीन तक। अब इसका मतलब ये है कि सबसे पहले हम पूरा एरिया निकालेंगे, यानी हम x is equal to three रखेंगे, ठीक है, उसके बाद हम के जब पूरी वैल्यू आ जाएगी उसके बाद माइनस करवाएंगे x is equal to one रखकर, ठीक है। और दूसरी बात ये कि स्टूडेंट्स ये हमारे पास जो लिमिट थी ना वो टू थी एक्चुअली, ठीक है ना, ये हमारे पास टू थी, ये मैंने तीन गलत लिखा, ये टू थी, सही ना। अच्छा वो कुछ भी हो सकती है, इससे फर्क नहीं पड़ता है ना, इससे फर्क नहीं पड़ता, आप ये कुछ भी रखो, ये टू थी तो मैं बता देता हूँ, ठीक है ना, थ्री रखूंगा तो क्वेश्चन थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, ठीक है ना, तो इसको टू ही कर लेता हूँ, सही ना, मसला कोई नहीं था, आप ऐसे भी लिख सकते थे, बस क्वेश्चन थोड़ा सा लंबा हो जाता है, ठीक है। अब हम सिंपल क्या करेंगे, जहां पर हमारे पास x की वैल्यू टू है, हम वो टू से वैल्यू निकालने के बाद यानी पूरा टू तक एरिया निकालेंगे, उसके बाद वन एरिया जो है वो माइनस करवा देंगे, यानी x is equal to two रखेंगे इस, इस सब में, ठीक है, और उसके बाद माइनस करवाएंगे x is equal to one रख के, यानी थ्री बाय एट हमारे पास ये जो कॉमन लिया हुआ था, ठीक है, और हमारे पास इधर क्या आ जाएगा x पावर टू, ठीक है भाई टू, सही है, और ये टू आ गई प्लस टू टाइम्स टू, ठीक है, और प्लस टू, ठीक है। अब ये क्या है, इसकी होल पावर स्टूडेंट्स हमारे पास क्या है, होल पावर हमारे पास है फोर बाई थ्री, सही है, फोर बाई थ्री। अब हम माइनस करवाएंगे इसी वैल्यू को x is equal to one रखकर, सही है। अब x is equal to क्या रखेंगे, वन रखेंगे, तो x हमारे पास क्या आ गया वन, वन का स्क्वायर, ठीक है, प्लस हमारे पास क्या आ गया टू और मल्टीप्लाई वन, ठीक है भाई, फिर प्लस टू, ठीक है। अब होल पावर जो है ना इसकी वो क्या है फोर बाय थ्री और इसको ब्रैकेट बाय, ठीक है, और ये x is equal to नीचे आ गया, ठीक है ना। अगर हम इसको सोल्व करते हैं तो हमारे पास क्या है थ्री बाई एट, और इसको अगर मैं यहाँ पर सिंप्लीफाई करके लिख लूँ तो ये एक्चुअली हमारे पास क्या लिखा हुआ फोर हो जाएगा, ये भी फोर हो जाएगा, सही है ना, और ये हमारे पास क्या हो जाएगा टू, और ये क्या हो जाएगा वन, ये हमारे पास क्या हो जाएगा प्लस टू, और ये क्या हो जाएगा प्लस टू। तो ओवरऑल जो बात निकल के आई है ये हमारे पास कितना हो जाएगा स्टूडेंट, ये हमारे पास हो जाएगा फोर और ये फोर, ये हमारे पास टेन हो जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास टेन पावर कितना है फोर बाय थ्री, सही है, टेन पावर फोर बाय थ्री आ गया हमारे पास, सही है ना। अब और माइनस क्या करवाएंगे इसके अंदर से, माइनस हम करवाएंगे, ये हमारे पास क्या है फाइव, तो five power four by three. अगर इसके अंदर आप देखो तो ये हमारे पास फोर बाय थ्री थ्री लिखा हुआ है, सही ना। इसको अगर मैं तोड़ के लिख लूँ, तोड़ के मैं किस तरह लिखूँ, इसको मैं थ्री प्लस वन लिख देता हूँ, नीचे डिवाइजर एज ही की, और आपको पता है कि अगर ये होल डिनोमिनेटर हो तो अलग अलग करके लिखा जा सकता है, तो थ्री का अलग और वन का अलग, सही है ना। तो हमारे पास आ गया वन बाई थ्री, तो ये थ्री थ्री से कैंसिल, तो हमारे पास क्या बचेगा वन प्लस वन बाई थ्री। तो इसका मतलब है इस पावर को अगर मैं तोड़ के लिख लूँ तो हमारे पास टेन पावर एक वन पावर आ जाएगी, जो कि वन पावर हम लिखते नहीं, सही है। और टाइम्स हमारे पास क्या आ गया इधर, हमारे पास ये आ जाएगी टेन पावर टेन पावर वन बाई थ्री, सही है। और इसकी पावर वन है, आप जब दोबारा बेसिस सेम होती तो पावर एक होगी तो आपके पास फोर बाई थ्री बनेगी। इधर भी क्या बनेगा आपके पास फाइव और फाइव, फाइव पावर वन बाई थ्री, सही है। और हमारे पास जो है ना ये अब इसके अंदर और बाहर क्या लिखा हुआ था थ्री बाई एट, क्या कॉमन ले सकते हो इसके अंदर से आप स्टूडेंट्स, इसके अंदर से अगर आप कॉमन लेना चाहो तो ये क्या है थ्री बाई एट, तो ऐसे ही लिखा हुआ इधर टेन और इधर फाइव, तो फाइव अगर कॉमन लोगे तो फाइव इधर अगर मैंने कॉमन ले लिया तो हमारे पास इधर टू बचेगा, इधर हमारे पास टेन, सही है, वन बाई थ्री, सही है ना। टेन था फाइव कॉमन ले लिया और माइनस फाइव बाहर आ चुका है तो फाइव पावर वन बाई थ्री लिखा हुआ है, सही है। तो अगर इसको मैं सॉल्व कर लूँ इसको कैलकुलेटर निकाल के, तो ये एक्चुअली वैल्यूज़ मेरे पास जो है ना, और ये मेरे पास ओवरऑल की जो वैल्यूज़ हो जाएगी ये three multiply five is equal to fifteen, directly मैं लिख लेता हूँ। कैलकुलेटर ये स्टूडेंट्स मैंने निकाला तो ये स्टूडेंट्स हमारे पास वैल्यू आई है। सबसे पहले क्या करेंगे, टेन का रूट करेंगे, ठीक है ना, क्यूब रूट, रूट नहीं क्यूब रूट, ठीक है, ये क्यूब रूट किया, मल्टीप्लाई किससे होगा टू से भाई हो गया, सही है। उसके बाद माइनस क्या करवाएंगे, माइनस फाइव का क्यूब रूट, ये क्यूब रूट हुआ, ठीक है। और ये मल्टीप्लाई किससे हो रहा है स्टूडेंट, फिफ्टीन से, ये फिफ्टीन से मल्टीप्लाई हुआ और डिवाइडेड बाय एट, ठीक है। तो इसका इसका जो आंसर हमारे पास राउंड ऑफ करके अगर मैं लिखूँ तो मेरे पास फोर पॉइंट एट एट आया है, तो फोर पॉइंट एट एट हमारे पास इसका एरिया है, वो स्क्वायर में आया होगा, सही है। अब वो क्या था एक्चुअल एरिया, वो क्या कर्व था, उसकी हमने बात नहीं करी, इसलिए हमने देखा है कि हमने एरिया निकाला है वन से लेके टू तक का, ठीक है। तो स्टूडेंट्स अगर इसी तरह से हम इसके एक और एग्जांपल को देखें जो कि हमारे पास अगर ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के तौर पे आए, वो मैं आपको समझा देता हूँ किस तरह से करेंगे, ठीक है। जैसे मिसाल के तौर पे हमारे पास लिखा हुआ इधर हमारे पास लिखा हुआ जीरो से लेके एक्स लिखा हुआ, ठीक है। आप देखिए एक्स लिखा हुआ है, सही है ना, और इधर लिखा हुआ टेन टेन और टेन एक्स और पावर थ्री प्लस प्लस हमारे पास लिखा हुआ सेक, सही है, सेक और एक्स, ठीक है, और क्या हो with respect to d x, सही है ना, क्या लिखा हुआ हो डी एक्स, सही है।
अब सबसे पहले देखिए इधर जीरो से लेके x लिखा हुआ है, तो इसका मतलब है कि ये तो एक्चुअली हमारे पास जो x है ये क्या लिखा हुआ है, आ, हमारे पास पाई लिखा हुआ है। देखिए x लिखा हुआ होगा, अगर इधर लिखा हुआ हो मिसाल के तौर पे हमारे पास इंटीग्रल साइन हो और लिखा हुआ हो इधर x बाई टू, तो इसका मतलब है ये लिखा हुआ है पाई बाई टू, सही है, इसका मतलब है पाई बाई टू। अगर इधर थ्री लिखा हुआ हो तो इसका मतलब है ये पाई बाई थ्री लिखा हुआ है, एक्स लिखा हुआ है तो इसका मतलब है पाई लिखा हुआ है, ठीक है। और पाई जो है, और दूसरी बात, और ये जो एंगल लिखा हुआ है इसके ऊपर कोई इस तरह का सिंबल नहीं है, तो ये क्या इंडिकेट कर रहा है कि हमारे पास जो एंगल है वो एज अ रेडियन पुट किया जाएगा, ठीक है ना, ना कि डिग्री, ठीक है ना। रेडियन और डिग्री में फर्क होता है, यानी अगर हमारे पास ये पाई रेडियन लिखा हुआ है तो इसका मतलब है ये वन एटी डिग्री के बराबर है। ये सारी हम ट्रिग्नोमेट्री प्रीवियस जो हमारे पास जो क्लास थी इलेवन उसके अंदर हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो अब देखिए सबसे पहले क्या करना है कि हमारे पास जो है ना इसको हमें सोल्व करना है, ठीक है, टेन क्यूब को, टेन क्यूब एक्स को और प्लस सेक को, प्लस सेक लिखा हुआ है या माइनस लिखा हुआ है मैं जरा देख लेता हूँ, ठीक है ना। और माइनस नहीं बल्कि ये मल्टीप्लाई हो रहा है इसके साथ, सही है ना, बल्कि ये मल्टीप्लाई हो रहा है, प्लस नहीं लिखा हुआ, सही है। तो इसको मैं मल्टीप्लाई करवा लेता हूँ सिंपल, ठीक है, डॉट लगा देते हैं, सही है। अब इसको हम किस तरह से सोल्व करें, देखिए अगर मैं u पावर को, अगर मैं टेन को, अगर मैं टेन को u सपोज करूंगा तो हमारे पास क्या हो जाएगा, इधर थ्री पावर u, तो हमारे पास कुछ इस तरह की फॉर्म नहीं बननी, ठीक है ना, क्योंकि अगर मैं इसका डेरिवेटिव लूंगा टेन का तो स्टूडेंट्स हमारे पास जो टेन का जो डेरिवेटिव आता है वो सेक क्या आता है, सेक एक्स और टाइम्स हमारे पास आता है टेन आता है सिर्फ, सही है ना, टेन का डेरिवेटिव, सॉरी वो हमारे पास आता है सेक स्क्वायर आता है, सही है ना, हमारे पास क्या आता है सेक स्क्वायर आता है, ये थोड़ा सा मैंने देखा नहीं, सही है ना, भूल गया। अच्छा अब ये हमारे पास देखिए इससे कैंसिल आउट नहीं होगा अगर मैं इसको u is equal to u लिखता हूँ, ठीक है। अगर मैं, अगर मैं किसी तरह से अगर इधर आइडेंटिटी लगा लूँ, अगर मैं आइडेंटिटी लगाना पड़ेगी अब मुझे, सही है ना। अब वो मैं आइडेंटिटी क्यों लगाऊंगा, तो सबसे पहले जो हमारे पास जो डेरिवेटिव है ना वो मैं लिख देता हूँ ताकि आप कंफ्यूज ना हो बिल्कुल भी, सही है ना। तो हमारे पास जो टेन का डेरिवेटिव आता है स्टूडेंट्स टेन एक्स का, वो हमारे पास आता है सेक स्क्वायर, सही है ना, सेक स्क्वायर। और हमारे पास जो है ना डी एक्स का, डी एक्स और सेक का जो डेरिवेटिव आता है वो हमारे पास आता है टेन, टेन, टेन एक्स, सही है, और टाइम सेक आता है, सही। ये थोड़ी मैंने पहले क्या कर दिया था, टेन की जगह सेक का लिख दिया था, सही ना। तो अब देखिए सबसे पहले तो आइडेंटिटी लगेगी, अभी तो हमारे पास कुछ पॉसिबल नहीं है। आइडेंटिटी क्या लगाऊं मैं, इधर हमारे पास ten plus one is equal to sec के बराबर होता है ना। अगर मैं इसको, अगर मैं रफ कर लूँ, पहले सोल्व कर लूँ, अगर मेरे पास ये टेन लिखा हुआ है टेन एक्स और टाइम्स टेन एक्स स्क्वायर लिख लूँ, है ना, यानी एक पावर इसकी कम करके ऐसे इधर लिख लूँ तो हम लिख सकते हैं, ठीक है। और इस ये हमारे पास किसके बराबर है, तो हमारे पास ten, tan x square plus one is equal to sec के बराबर होता है ना, सेक एक्स स्क्वायर के। तो अगर मेरे पास ये टेन, टेन एक्स और इधर क्या आ जाएगा सेक, सेक एक्स स्क्वायर, ठीक है। और ये मल्टीप्लाई क्या हो रहा था, ये वाली वैल्यू, तो वे ये वाली जब वैल्यू इससे जब मल्टीप्लाई हो रही है तो वो हमारे पास क्या हो जाएगी स्टूडेंट्स, आ, ये वाली वैल्यूज। अच्छा दूसरी बात, एक और बात, ये जो है ना हमारे पास, अब बल्कि इससे एक मैंने गलत लिख लिया क्योंकि माइनस वन उधर जाएगा, सही है, तो माइनस वन, देखिए मैं भूल जाता हूँ, अगर मैं कोई साइन वगैरह कोई इस तरह की चीज़ भूल जाऊँ तो आप खुद से देख लीजिएगा, सही है ना। तो हमारे पास इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, सेक सेक एक्स स्क्वायर और माइनस वन हो जाएगी, सही है ना। तो इस टेन की जगह ये वाला टेन एज इट इज, और इसकी जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, सेक सेक एक्स, सही है, सेक एक्स स्क्वायर और माइनस वन, ठीक है। और ये जब इससे मल्टी, और साथ में क्या लिखा हुआ है, ये वाली वैल्यू जो लिखी हुई थी सेक सेक एक्स, सही है। और ये दोनों की दोनों इस वाली चीज को मैं इधर ही लेके आ जाऊं टेन के साथ, है ना, यानी मैं इस वाली जो हमारे पास चीज लिखी हुई है इसको मैं, ये जो हमारे पास बाद में लिखी हुई है इसको पहले लिख लेता हूँ सेक को, ये वाली चीज की बात कर रहा हूँ मैं, सही है ना, ये वाली चीज की, ये वाली जो लिखी हुई है ना इसकी बात कर रहा हूँ, सही है। तो अब देखिए, तो इधर ही मैं क्या लिख लूंगा, सेक लिख लूंगा, सही ना, सेक एक्स। अब आपको पता है जब इससे मल्टीप्लाई हो जाएंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, सेक सेक एक्स और पावर क्या हो जाएगी, थ्री हो जाएगी, और साथ में टेन भी आ जाएगा, सही है, टेन और माइनस ये सेक और टेन आपस में मल्टीप्लाई होंगे तो sec sec x tan x, सही है। तो अब हमारे पास ये वैल्यूज हमने चेंज कर ली तो हमारे पास क्या हो जाएगी, हमारे पास इंटीग्रल इसका अलग लिया जाएगा, सही है। हमारे पास जो इंटीग्रेशन होगी वो इसकी अलग ली जाएगी with respect to d x, सही है, और इस वाली चीज़ की जो है ना वो अलग ली जाएगी, तो ये इस तरह से, सही है ना। तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, डी एक्स, सही है, और ये माइनस साइन बाहर और इधर डी एक्स, सही है। अब हमने फॉर्मूला इसके अंदर देखा था कि हमारे पास sec x times tan x का हमारे पास डेरिवेटिव आता है, सही है। अब इस चीज़ को ज़रा देखते हैं, अगर मैं सेक को अगर मैं सेक को you suppose करता हूं तो सेक का जब मैं डेरिवेटिव लूंगा, सही है ना, अगर मैं इसको you suppose कर लूंगा, सही है ना, अगर मैं you suppose करता हूं तो जब उसका डेरिवेटिव लिया जाएगा तो वो हमारे पास सेक का क्या आएगा, टेन टाइम एक्स आएगा, सही है। तो अभी भी मेरे पास काम नहीं बनेगा, ठीक है ना। वो काम क्या किस तरह से नहीं बनेगा, तो हमारे पास क्या है, हमारे पास डेरिवेटिव मौजूद है, सही है ना। अगर मुझे देखिए सबसे पहले मैं इस वाली साइड को देखता हूँ, लेफ्ट वाली साइड को, क्योंकि ये इसका तो डेरिवेटिव हमारे पास इंटीग्रेशन निकला हुआ है, ठीक है ना, हमने फॉर्मूला इसमें देख लिया, इसको जरा देखना है। तो हमारे पास देखिए अगर मैं you suppose कर लेता हूँ तो ये थ्री हो जाएगा, ठीक है ना, यानी मेरे पास sec sec x u equal to, तो हमारे पास यू और क्या लिखा हुआ साथ में टेन एक्स, सही है, टेन एक्स लिखा हुआ और क्या लिखा हुआ है डी एक्स, सही है। और अब देखिए अगर मैं, मुझे क्या करना है, इधर क्या हो रहा है डी एक्स हो रहा है, अगर मुझे डी यू लेके आना है तो आपको पता है कि ये वाली जो चीज़ है वो के यहाँ पर आ जाएगी और डी उधर चले जाएगा, है ना, क्योंकि हमने सेक यानी हमारे पास ये डी यू है ना, तो हमारे पास d u by d x, सही है, और u is equal to d हमारे पास क्या होगा, सेक का डेरिवेटिव लिया जा रहा है, और सेक का डेरिवेटिव मैंने पहले ऊपर लिख दिया, तो आपको पता है कि ये वाली जो चीज़ है वो नीचे आ जाएगी और ये एक्स ऊपर चले जाएगा, तो हमारे पास क्या आ जाएगा यू यू थ्री और इधर क्या आ जाएगा टेन टेन और इधर क्या आ जाएगा डी यू और इधर एक्स भी लिखना था, सही है, और नीचे क्या आ जाएगा डिवाइजर में, डिवाइजर में आ जाएगा ten tan x times सेक एक्स, सही है। अब देखिए टेन टेन तो कैंसिल हो जाएगा, मगर हमारे पास इधर इजाफी सेक भी बच रहा है, ठीक है। हमें पावर रूल अगर लगाना है तो इधर से सेक भी खत्म करना है, ठीक है। तो अब मुझे एक बात तो मालूम होगा यार ये चीज नहीं लग सकती, अगर मैं इसको पावर टू रख लेता, यानी मिसाल के तौर पे अगर मैं ऐसे कर लेता, इसको मैं इसको जो है ना मैं ऐसे लिखे रहने दे दूं, और मैं क्या कर लेता कि u is equal to u is equal to two कर लूं और एक पावर जो सेक है वो एज इट इज लिखे रहने दूं, है ना। यानी एक u जो, इसको जो सेक को मैंने u बनाया था, यानी इसकी जो हमारे पास ये क्या था, ये sec sec x power two और ये सेक ऐसे लिख सकता हूँ ना इसको मैं, तो इसको तो मैं इसको u पे कन्वर्ट कर लेता हूँ, सब्स्टिट्यूट कर लेता हूँ और सेक को रहने देता हूँ ताकि वो कैंसिल हो जाए, ऐसा भी कर सकते हो। टू और टाइम्स हमारे पास क्या आ गया सेक एक्स और टाइम्स टेन, सही है। और ये क्या है with respect to d x. अब डी एक्स को जब रिप्लेस करेंगे तो आपको पता है हमारे पास क्या आ जाएगा, डी यू आ जाएगा, है ना, यानी डी एक्स हमारे पास उधर चले जाएगा और हमारे पास ये जो है ये नीचे आ जाएगा, सही है ना। यानी अगर मैं आप कंफ्यूज हो रहे हैं मैं आपको बता दूं कि ये हमारे पास इसको मैंने you suppose किया है, और ज़रूरी नहीं है कि जहाँ पर जहाँ जहाँ यू होगा आप उधर उधर सब्स्टिट्यूट कर लोगे। हमारे पास हमने देखा कि हमने जब सेक पावर थ्री को सब्स्टिट्यूट करा तो हमारा काम नहीं बन रहा था, तो हमने एक पावर जो है ना कम करके सिर्फ you suppose कर लिया टू पावर को, और बाकी जो सेक था उसको लिखे रहने दे दिया ताकि कैंसिल आउट हो जाए, वो बच रहा था अगर मैंने आपको अभी हमने इससे पहले जो देखा, ठीक है। हम डी यू करेंगे तो d u is equal to d x हो जाएगा, तो ये हमारे पास किसके बराबर आएगा, सेक, यानी यू सेक के बराबर है, तो इसका डेरिवेटिव हमारे पास tan tan x times sec x होता है, सही है, सेक एक्स, और डी एक्स उधर जाएगा तो हमारे पास टेन एक्स इधर आ जाएगा, तो आपको पता है ये हमारे पास क्या हो जाएगा tan tan x time sec x, सही है, सेक एक्स, और ये पूरे के पूरा कैंसिल, और हमारे पास जो है ना इधर पावर रूल लगेगा तो एक पावर इसके अंदर ऐड होगी और उसी पावर से डिवाइड होगा, तो u is equal to three by ये हमारे पास क्या हो जाएगा थ्री, सही है। और u किसके बराबर है स्टूडेंट, u हमारे पास बराबर है सेक के, तो हमारे पास सेक, सही है, सेक एक्स, ठीक है, और इसकी पावर थ्री और डिवाइडेड बाय थ्री, और माइनस क्या हो रहा था, माइनस हमारे पास इसका इंटीग्रेशन, और सेक टाइम एक्स का जो हमारे पास जो इंटीग्रेशन होता है स्टूडेंट्स वो हमारे पास होता है माइनस, सही है ना, मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ, हमारे पास आ जाता है, अगर मैं लिखूं कि हमारे पास जो है ना sec sec x times tan x का डेरिवेटिव इंटीग्रेशन जो होता है वो हमारे पास बराबर होता है, बल्कि सेक के बराबर होता है, सही है ना, हमारे पास किसके बराबर होता है, सेक के बराबर होता है, और माइनस में भी नहीं होता, सही है ना। तो और ये क्या आ जाएगा, सिर्फ सेक आ जाएगा इधर, सही है। अब अब हमारे पास लिमिट क्या लिखी हुई थी, अब देखिए वन बाय थ्री बाहर नहीं निकाल सकता हूँ क्योंकि सिर्फ इसी के साथ है, सही ना। और पावर क्या थी हमारे पास, वो जो थी वैल्यूज जो लिखी हुई थी स्टूडेंट्स, वो हमारे पास क्या लिखी हुई थी, टेन, हमारे पास जीरो से लेके एक्स तक थी, तो इसका मतलब ये है कि हमारे पास जीरो से लेके पाई तक, ठीक है, यानी जीरो से लेके हमारे पास के लिए लिखी हुई है पाई तक, और ये पाई क्या है, रेडियन है, और रेडियन के अंदर आप एंगल पुट कर लो। अगर मैं आपको इधर सोल्व करके बता दूं, अगर हमारे पास जो है ना इस, आप इसको क्या लिख सकते हो, डिग्री लिख सकते हो, है ना। डिग्री के अंदर कन्वर्ट कर लो तो 180 लिखा हुआ है, इसका मतलब, इसका मतलब क्या लिखा हुआ है, 180, सही है। अब आप क्या करोगे, x is equal to 180 degree angle रख के आप उस वैल्यूज को सॉल्व करने के बाद आप माइनस करवाओगे x is equal to zero angle put करके। आप देखिए जीरो रेडियन लिख लो या जीरो डिग्री लिख लो, दोनों सेम होते हैं, सही है ना। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमारे पास क्या हो जाएगा, सेक सेक सेक, सही है ना, मैं लिख लेता हूँ सेक और एक, ये आ जाएगा 180 डिग्री, ठीक है, डिवाइडेड बाय और ये three, power three divided by three और माइनस सेक, सेक और एक्स पावर क्या है, ये देखिए माइनस दोबारा वाला माइनस नहीं हो रहा, सही है ना, वो बाद में होगा, सही है ना। तो यानी इधर भी 180 डिग्री लिखेंगे, ठीक है। अब इसके अंदर से माइनस करवाएंगे sec, sec zero degree divided by three और ये माइनस साइन ये मल्टीप्लाई होगा, सही है ना, माइनस और ये सेक, सेक और ये जीरो डिग्री रखकर, सही है। तो अब इसको जरा हम सोल्व करें तो स्टूडेंट्स देखिए हमारे पास क्या आती है वैल्यूज। तो हमारे पास जो है ना सेक, इधर अगर हम, अगर मैं आपको दिखा लूँ तो हमारे पास कहाँ है सेक स्टूडेंट्स, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में आए तो हमारे पास ये आ गया सेक, ठीक है। तो सेक के अंदर गए और बल्कि 180 डिग्री लिख लेता हूँ मैं, 180 डिग्री सेक, सही है ना, ये कहाँ गया सेक आ गया हमारे पास, ठीक है, माइनस वन आई, ठीक है, और इसका क्या करेंगे क्यूब करेंगे, ठीक है ना, पावर थ्री। तो हमारे पास माइनस वन ही आया, तो हमारे पास ये वैल्यूज और divided by three, divided by three, अभी मैं क्या लिख सकता हूँ, minus one, minus one divided by three और माइनस इधर क्या आएगा, अब देखिए हमारे पास सेक का क्या आया था, माइनस वन ही आया था, है ना, तो माइनस वन ही आया था और क्यूब होके, क्यूब होके भी वापस क्या हो गया था वो, मैं इधर दिखा लूँ वन एट्टी डिग्री क्यूब होके भी माइनस वन था क्योंकि और उसकी पावर थी, सही है ना। तो ये हमारे पास क्या थी, पावर थ्री, एक्स पावर थ्री। तो देखिए सॉरी क्या मैंने लिख लिया, हमारे पास क्या है वन एट्टी डिग्री और इसका मैं सेक का सेक देखा माइनस वन आया और क्यूब करेंगे तो वो माइनस वन ही आएगा, तो ये माइनस वन ये वाला एज इट इज, ठीक है ना। अब आपको पता है माइनस वन, ठीक है, माइनस वन मल्टीप्लाई ये प्लस वन हो जाएगा, सही है। तो ये क्या आ गया प्लस वन, ठीक है, ये वैल्यूज आ गए हमारे पास। और फिर माइनस, अब जरा इसको जरा चेक करें तो हमारे पास सेक जीरो डिग्री के ऊपर सेक की वैल्यू चेक करता हूँ, जीरो डिग्री के ऊपर सेक की वैल्यू वन आई है, ठीक है ना। तो हमारे पास क्या आ गया ये वन बाय थ्री और माइनस और वन आई है तो ये भी वन ही आएगी, सही ना। मैं आपको दिखा देता हूँ ताकि आप कंफ्यूज नहीं हो, ठीक है ना। ये ट्रिग्नोमेट्री में आए, ये हमारे पास क्या सेक की वैल्यू वन आई और इसका और जीरो डिग्री एंगल ही रखा था, सही है ना। पावर तो इसकी कोई थी नहीं, सही है। और पावर भी क्या है इसकी, सॉरी इसकी भी पावर थ्री रखी जाएगी, सही ना, इसकी भी पावर थ्री और इसके साथ नहीं थी। अब ये वन था तो वन का स्क्वायर प्लस वन का क्यूब प्लस वन है, ठीक है ना, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ा। और इधर क्या आ गया माइनस वन, ठीक है। अब आपको पता है कि आप डिनोमिनेटर सेम बनाएंगे इनको एक या सब्ट्रैक्ट करने के लिए, तो ऊपर भी थ्री, नीचे भी थ्री, इधर भी थ्री और ऊपर भी थ्री, तो ये एक्चुअली वैल्यू हमारे पास क्या हो जाएगी, हमारे पास minus one plus three divided by three, सही है।
और माइनस ये हमारे पास क्या हो जाएगी वन माइनस थ्री और डिवाइडेड बाय थ्री, सही है। तो ये वैल्यूज क्या हो जाएगी हमारे पास माइनस टू माइनस और plus two divided by three और माइनस हमारे पास क्या हो जाएगी माइनस टू डिवाइडेड बाय थ्री, है ना, ऐसा ही हो जाएगी। और जब ये आपस में मल्टीप्लाई होगी तो टू थ्री और माइनस ये क्या हो जाएगी प्लस टू और डिवाइडेड बाय थ्री, डिनोमिनेटर सेम है तो हमारे पास क्या हो जाएगा टू प्लस टू और divided by three is equal to four by three, इसकी वैल्यूज आई है, ठीक है। तो हमने जो हमारे पास लिमिट गिवन थी जो कि हमें आंसर निकालना था वो हमने निकाली है लिमिट की मदद से, ठीक है। बस इसके अंदर बताने का मेन मकसद ये था कि अगर आपके पास ये x जीरो से लेके ये x तक लिखा हुआ हो तो ये एंगल जो होता है वो पाई लिखा हुआ होता है, x is equal to pi होता है वो एक्चुअली, ठीक है। और वो जो पाई होता है वो एज अ रेडियन लिखा हुआ होता है, ठीक है, डिग्री में नहीं होता, सही है ना। आप उसको आप इसके अंदर कैलकुलेटर के अंदर आपका अगर रेडियन फंक्शन मौजूद है आप रेडियन में डायरेक्ट पुट कर लीजिए, और डिग्री में आसान रहता है, ठीक है ना, क्योंकि हम डिग्री में पढ़ते हुए हैं ज़्यादातर, तो बाकी स्टूडेंट्स को मुश्किलात आ जाएगी अगर हम रेडियन चेक करेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। तो अब हम बात करेंगे इसके नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर।